अठारह के सैनिक विद्रोह से भारत में British सरकारी तंत्र ऐसे ही हिला हुआ था। इसे दबाने में अंग्रेज़ों की हालत खराब हो चली थी। जहाँ अठारह की क्रांति का रंग लाल था तो वहीं अगले दो साल के अंदर भारत में एक और क्रांति का बिगुल बजने वाला था, जिसका रंग नीला था। नमस्कार, मेरा नाम है Radheshyam Sharma और आज हम ऐसे ऐतिहासिक आंदोलन के बारे में आपको बताएँगे, जिसने बंगाल से शुरू होकर सफलतापूर्वक बिहार में जाकर अपना उद्देश्य पूरा किया और जिससे भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी यानी Mohandas Karamchand Gandhi के आवागमन का मार्ग प्रशस्त हुआ। सत्रहवीं शताब्दी में यूरोप में कपड़ा उद्योग भली भांति फलने लगा था। कपड़े को रंगने के लिए नील की आवश्यकता पड़ती थी, जो कि यूरोप में पैदा होने वाले वुड पौधे से तैयार की जाती थी। लेकिन तेज़ी से बढ़ते कपड़ा उद्योग में वुड की एक तरफ़ जहाँ कमी पड़ जाती थी, वहीं दूसरी तरफ़ उसे रंगने पर कपड़े में भी वह रंगत नहीं आती थी। वहीं भारत की तरफ़ से आने वाले नील की मात्रा कम होती थी, लेकिन इससे कपड़ों में रंगत अच्छी आती थी। इसी कारण यूरोप के कपड़ा बाजारों में भारत से आने वाले नील की मांग काफ़ी बढ़ गई थी। दूसरी तरफ़ यूरोप में वुड के पौधे उगाने वालों को भारतीय नील की धमक से परेशानी होने लगी थी। इसी कारण उन्होंने भारतीय नील पर यूरोप में घुसने पर पाबंदी लगाने की मांग की। लेकिन कपड़ा उद्योग जगत भारतीय नील को ही ज़्यादा पसंद करता था। अंग्रेज़ों ने नील के व्यापार में भारी मुनाफा देखते हुए बंगाल में बड़ी मात्रा में नील की खेती करवाने का फैसला किया। इसी के तहत बंगाल और उसके आसपास के क्षेत्रों में अंग्रेज़ों ने कुछ कानून बनवाए। कई अंग्रेज़ अफसर नील की खेती में लाभ देखकर नौकरी छोड़कर बगान मालिक या यूँ कहें यूरोपीय प्लांटर बन गए। बगान मालिक कई तरीकों से जमीनों पर अधिकार प्राप्त करते थे। वो जमींदारों से अस्थायी पट्टों पर निर्जर या बंजर ज़मीन ले लेते थे। उन्होंने जमींदारी और तालुकदारी के अधिकार भी प्राप्त कर लिए थे। कभी कभी नील की खेती उन किसानों की जमीनों पर भी होती थी जिनकी मृत्यु हो गई हो और उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं था, या जो किसान किसी और गाँव चले गए हों। बंगाल में मुख्यतः रैयती प्रणाली की खेती प्रचलित थी। किसान एक अनुबंध प्रणाली के तहत नील बोते थे। खेती के खर्चों को पूरा करने के लिए अनुबंध की शुरुआत में प्लांटर या बगान मालिक किसानों को अग्रिम भुगतान किया करते थे। अनुबंध को ददनी कहते थे। बदले में किसान अपनी भूमि पर नील की खेती करने के लिए सहमत हो जाते थे। अग्रिम भुगतान अधिकतर अक्टूबर या नवंबर में दो रुपये प्रति बीघा की दर पर किया जाता था। अनुबंध के अनुसार ज़मीन में नील बोना, घास पात निकालना और नील को रंग के रूप में संसाधित करने के लिए उसे बगान मालिकों के स्वामित्व वाले नील कारखानों तक पहुँचाने जैसे सभी कार्य सम्मिलित थे। उत्पादन अवधि का अंत अगस्त या सितंबर में होता था। इस समय किसानों का खाता बनाया जाता था। ऋण खाते में अग्रिम भुगतान का मूल्य दो रुपये प्रति बीघा जिस पर अनुबंध हस्ताक्षरित किया जाता था, उस स्टैम्प पेपर का मूल्य दो आना और चार आना प्रति बीघा की दर से चार से पाँच सेर बीजों का मूल्य सम्मिलित किया जाता था। जमा धन में किसानों द्वारा प्रति रुपए चार से पाँच गट्ठे के हिसाब से कारखाने तक पहुँचाए गए नील के पौधों के गट्ठों का मूल्य सम्मिलित किया जाता था। एक बीघे से लगभग दस से बारह गट्ठे प्राप्त होते थे। ऋण और जमा धन के बीच का घाटा निकाला जाता था और उसी के अनुसार भुगतान किया जाता था। यदि किसान के पास अधिक होता तो उसका भी भुगतान किया जाता था, यदि नहीं तो उसके विरुद्ध एक ऋण निर्धारित कर दिया जाता था। ऋण के बावजूद उन्हें अगली ऋतु के लिए एक नया अग्रिम भुगतान दिया जाता था, परंतु ऋण पूर्ण अग्रिम राशि से ही काट लिया जाता था और अगली कृषि ऋतु के लिए किसान को केवल शेष राशि ही दी जाती थी। कुछ मामलों में यदि ऋण बहुत अधिक होता था तो किसान को कोई नई अग्रिम राशि नहीं दी जाती थी और वे इसके बिना ही नील की बुआई करने में फंस जाते थे। बगान मालिकों के पास अगर कभी रैयती किसान अपना दुख दर्द बताने पहुँच भी जाते थे तो बगान मालिकों के लठियाल यानी लठियारे उन्हें मारकर भगा देते थे। जो किसान चावल की खेती करना चाहते थे उनसे भी जबरदस्ती नील की खेती करवाई जाती थी। नील जमीन की उर्वरता को नष्ट कर देता था, इसलिए नील की खेती करने से भी किसान बचना चाहते थे, लेकिन एक बार अनुबंध में आने के बाद वो मजबूर हो जाते थे। धीरे धीरे रैयत किसानों में गुस्सा बढ़ता चला गया और साल अठारह सौ उनसठ में नदिया जिला के गोविंदपुर गाँव में विद्रोह का आगाज हुआ। दो भाइयों दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास ने बगान मालिकों को नील की खेती करने से साफ साफ मना कर दिया और साथ ही अपने साथी रैयतों को भी नील की खेती न करने के लिए मना लिया। बगान मालिकों ने जब अपने लठियाल भेजकर उन्हें सबक सिखाने की कोशिश की तो उन लठियाल पर हंसिया और गड़ासे और भालों से हमला हुआ और उन्हें भी भागने पर मजबूर होना पड़ा। बगान मालिकों का साथ देने वालों को समाज से बहिष्कृत किया जाने लगा। बगान मालिकों ने ज्यादा ब्याज बढ़ा देने की धमकी दी, जिससे आंदोलन की आग और भड़क गई। अठारह सौ उनसठ में नदिया जिले में उभरने के बाद विद्रोह 1860 के दशक में बंगाल के विभिन्न जिलों में फैल गया। किसानों ने भालों और तलवारों से नील कारखानों पर हमला किया। जिन प्लांटरों ने लगान की मांग की उन्हें पीटा गया है। यहाँ तक कि महिलाओं ने भी बर्तन भांडे लेकर इस लड़ाई में भाग लिया। यह पाबना जिले में विशेष रूप से प्रभावशाली रहा, जहाँ किसानों ने आवेगपूर्ण रूप से नील बोने से मना कर दिया। जब बंगाल के उपराज्यपाल जेपी ग्रांट कुमार और कालीगंगा नदियों से बंगाल में यात्रा कर रहे थे तो उन्होंने नदी किनारे ग्रामीणों को नील की खेती के विरुद्ध सरकारी आदेश लाने के लिए प्रार्थना करते हुए देखा। महिलाएँ भी समूहों में एकत्र होकर उनका साथ दे रही थी।
ग्रांट ने देश के इतने बड़े हिस्से में इतने शक्तिशाली प्रदर्शन में एक गहन मानवीय गुस्से और बेबसी दोनों को देखा था। नील की खेती को लेकर एक सामान्य अशांति को देखते हुए मार्च 1860 में इस प्रणाली के नियमों की जांच के लिए एक आयोग की स्थापना की गई। नील आयोग में पांच सदस्य थे, जिसमें British सरकार का प्रतिनिधित्व करने वाले डब्ल्यू एस सेंटर्स कार और आर टेम्पल, ईसाई धर्म प्रचारकों का प्रतिनिधित्व करने वाले रेव जे सेल, यूरोपीय प्लांटरों का प्रतिनिधित्व करने वाले डब्ल्यू एफ फर्ग्यूसन और जमींदारों का प्रतिनिधित्व करने वाले चंद्रमोहन चटर्जी सम्मिलित थे। बगान मालिकों, ईसाई धर्म प्रचारकों, मजिस्ट्रेटों, जमींदारों और किसानों सहित एक सौ चौंतीस लोगों की गवाही सुनने के बाद आयोग ने अंततः 1860 अगस्त में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। आयोग ने पाया कि विशेष रूप से अग्रिम भुगतान की व्यवस्था के कारण नील की खेती प्रणाली दमनकारी थी। कुछ किसान स्वेच्छा से इसमें फंस गए थे क्योंकि उन्हें लगान का भुगतान करना था और दुर्गा पूजा के वार्षिक उत्सव का जश्न मनाना था, जबकि अन्य इसके तहत पीड़ित थे क्योंकि उनके पिता या दादा ने अग्रिम भुगतान लिया था और अब वे ऋण के कुचक्र में फंस गए थे। बेटा बोता है क्योंकि वह मानता है कि वह अपने पिता के ऋण के लिए उत्तरदायी है। कपास डांगा में रहने वाले एक ईसाई धर्म प्रचारक एफ शर ने आयोग को बताया कि उन्हें ऐसे एक भी किसान के बारे में नहीं पता था जिसने स्वेच्छा से अग्रिम भुगतान स्वीकार किया हो। किसानों को नील उगाने के लिए विवश किया जाता था और यदि उन्होंने इनकार कर दिया तो उन्हें किसी और चीज की खेती करने की अनुमति नहीं दी जाती थी। किसानों के लिए यह एक संताप और उत्पीड़न था। उन्होंने उस समय शिकायत की थी कि उन्हें हल चलाने, ढेले को चलने, डंठल हटाने और जमीन को चिकना करने के लिए तब तक कहा जाता था जब तक न तो उनका समय न ही उनका श्रम उनका अपना रह जाता था। उन्हें निरंतर इतने अपमानों का पात्र बनाया जाता था कि वे नील के नाम से ही अत्यधिक घृणा करने लगे थे। फसल से कोई कैसे घृणा कर सकता है? यह पाया गया कि नील की खेती किसानों के लिए बिल्कुल भी लाभदायक नहीं थी। यह एक ऐसा अटल सत्य था कि प्लांटर भी इससे इनकार नहीं कर सकते थे। नील आयोग ने पुरुषों का अपहरण, मवेशियों को भगाकर ले जाना और पौधों को उखाड़ने जैसे संगीन अपराधों को होते हुए पाया। आयोग ने कहा कि यह बहुत कम मायने रखता है कि क्या किसान ने स्वेच्छा से अपना पहला अग्रिम भुगतान लिया या अनिच्छा से, क्योंकि परिणाम एक ही था, वह बाद में कभी भी एक स्वतंत्र व्यक्ति नहीं रहा। अंत में आयोग ने प्लांटरों और किसानों के बीच का संबंध असंतोषजनक स्थिति में होने की घोषणा की। इसमें मुख्य रूप से निम्नलिखित सुधारों के सुझाव दिए गए। पहला, किसान को अपनी इच्छा और शर्तों के अनुसार नील बोना चाहिए। दूसरा, अनुबंध का स्वरूप सरल होना चाहिए, यह बारह महीने से अधिक का नहीं होना चाहिए। और यदि किसान ऋण संचय से बचने के लिए अपनी वचनबद्धता को पूरा करने में विफल रहा तो अनुबंध का किसी भी प्रकार से नूतनीकरण नहीं होना चाहिए।
तीसरा, कारखानों को स्टैम्प पेपर के लिए भुगतान करना चाहिए, न कि किसानों को। चौथा, नील के लिए भूमि का चयन दोनों पक्षों द्वारा समान रूप से किया जाना चाहिए। पांचवा, कारखानों तक गाड़ी या नाव द्वारा पौधे पहुंचाने का खर्च कारखानों द्वारा वहन किया जाना चाहिए, न कि किसानों द्वारा। nil vidroh साहित्य, संगीत और फिल्मों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गया। दीन बंधु मित्रा का नाटक nil darpan एक उत्कृष्ट साहित्य है, क्योंकि इसकी रचना अठारह में आंदोलन के दौरान हुई थी। इसमें नील की खेती करने वाले किसानों के कष्ट, उत्पीड़न और संघर्ष का वर्णन किया गया है। किसान गरीबी, उत्पीड़न और निर्दयता के अपमान से जूझते रहे, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने अपनी आवाज़ मिटने नहीं दी। नील की खेती न करने का उनका संकल्प अटल रहा। पंजी मुल्ला नामक एक किसान के एक बयान से इस भावना को खूबसूरती से प्रस्तुत किया गया है। मैं नील की खेती करने से अच्छा बंदूक की गोलियों से मर जाना पसंद करूंगा। जैसे जैसे बंगाल में विद्रोह की आग भड़क रही थी, वैसे ही यूरोपीय बागान मालिक धीरे धीरे बिहार की तरफ रुख करने लगे और वहां किसानों से तीन कठिया प्रणाली से खेती करवाने लगे। तीन कठिया यानी बीस बीघे में से तीन बीघे पर नील की खेती करनी जरूरी थी। बिहार में बगान मालिकों के अत्याचार के कारण जबरदस्त विद्रोह हुआ। बेतिया और मोतिहारी में 1905 और 1908 के बीच विद्रोह का दौर हिंसक हो चला था। एक अंग्रेज ब्लूम्सफील्ड की हत्या कर दी गई, जो कारखाना का प्रबंधक था। अंत में 1917-1918 के बीच में गांधी जी द्वारा चंपारण में किसानों के साथ मिलकर सत्याग्रह करने के कारण अंग्रेज सरकार को झुकना पड़ा और बिहार से तीन कठिया प्रणाली समाप्त हुई। चंपारण में मिली सफलता के कारण ही Mohandas Karamchand Gandhi को Rabindranth टैगोर ने महात्मा की उपाधि दी थी। अंग्रेज सरकार इस आंदोलन को लेकर परेशान जरूर हुई थी, लेकिन ये आंदोलन उनके वर्चस्व के खिलाफ नहीं, बल्कि अपने हक और सुधारों के लिए किसानों द्वारा एक लड़ाई थी। इसीलिए British तंत्र ने इसे हल कर दिया। दूसरा कारण ये भी था कि वो एक बड़े तबके में विद्रोह की भावना को पनपने नहीं देना चाहते थे, क्योंकि अठारह की क्रांति का दंश उन्हें अब भी परेशान कर रहा था और अगर किसानों ने विद्रोह कर दिया तो उसके बाद एक छोटा तबका जो कि अन्न उगाता था उसमें रोष भर जाएगा और उसे संभालना कहीं ना कहीं पूरे British तंत्र के लिए नामुमकिन हो जाएगा।